सब्सक्राइब करें ट्राइवल इंडिया टीवी को और लेटस नोटिफिकेशन्स के लिए बेल आइकन क्लिक करें स्री नगर में आतंकियों से मुटभेड के दोरान जारखंड के सियारपियप जवान कुल्दीप उराओं सहीध हो गए कुल्दीप सीयारपियप की क्विक एक्षन टीम के सदस्य थे, कुल्दीप सीयारपियप की 118 बटालियन में पोस्टेट थे और जारखंड के साहिब गंजिले के निवासी थे जानकारी के मुताबिक गुरुवार की रात जब गस्ति दल मलबाग के जकूरा छेतर से गुजर रहा था उसी दवरान जवानों को एक स्कूल के आसपास संदिग्ध गतिवीदियां दिखी जवान जैसे ही संदिग्ध गतिवीदियों वाली दिशा में आगे बढ़े इसी दवरान छुपे आतंकियों ने सेना के जवानों पर फाइरिंग सुरू कर दी जिसके बाद मुटभेड सुरू हो गई स्री नगर में आतंकियों से सुरुच्छा बलो की हुई मुटभेड में CRPF के तीन जवान घायल हुए थे घायल जवानों को 92 बेस सेना अस्पताल में भरती कराये गया था वहीं गंभी रूप से घायल कुल्दीप ने अस्पताल में अंतिम सास ली बता दे कि गुरुवार देर राज जमू कस्मीर के स्री नगर के हजरत बल दरगा के मालबाग इलाके में आतंकियों से मुटभेड में सहीध हुए कुल्दीप उराओं का पार्थिव सरीर सुकुरुवार तीन जुलाई को देर साम राची पहुँचा राजिपाल द्रोपदी मुर्मू ने सहीध जवान कुल्दीपुराओं को नमन किया और सरधांजली अरपित करते हुए कहा कि इस देश को ऐसे वीर संतानों पर गर्व है हमारे वीर जवान देश की एकता अखंडता और संप्रभुता को अच्छुन बनाए रखने के लिए हर ज़न तरपर रहते हैं वही ज़ार्खन के मुखे मंत्री हेमन सोरेन ने स्री नगर में आतंकियों से मुठभेड हुए सहीध जवान को अपनी सरधांजली अरपित की साथ ही परिजनों को दुख सहन करने की सक्ति देने के लिए प्रातना की है उन्होंने सुक्रवार को सर परिजनों को दुख की घड़ी सहन करने की सक्ति दे मन में दुख भी है दे निसिंग के बीच यह तै करना होता है कि देश के परती हर एक नागरिक के भी दुम्मेवारी है आज ऐसे वीरों का सहादत व्यर्थ ना जाए हमेशा ये बातें देश के नागरिक को याद रखना चाहिए जार्खन परदेश के लोग आज से नहीं सदियों से अपनी बलिदानियों देते आए हैं और देश की रक्षा के लिए हमेशा किसी भी परिष्टी कहीं पर भी बिना रुके बिना ठके हमारे नौजवान अपने को हर पुरवानी के लिए तया रहा है हमें इस पर गरूँ ट्राइबल इंडिया टीवी परिवार भी स्री नगर में आतंग्यों से मुटभेट के तोरान सहीद हुए जारखंड के लाल कुल्दी पूराओं को नमन करता है और सर्धांजली अर्पित करता है सारे खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूले साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं और भी खबरों से अपडेट रहने के लिए